Hello Friends, आज मैं अपने kitchen में लेके आई हूँ Chocolate Ice-cream ki recipe जो बहुत ही tasty है और एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट एकदम क्रीमी हमारी जो है ना Chocolate Ice-cream हम घर पे बनाकर तैयार करने वाले हैं। बच्चों को Chocolate Ice-cream बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है, तो इसलिए मैंने आज Family pack chocolate ice-cream अपने घर पे बनाया है और उसकी recipe आपके साथ शेयर की है। तो बिना स्किप किए हुए वीडियो को लास्ट तक देखिए ताकि आपकी भी जो है Chocolate Ice-cream एकदम प्रॉपर एकदम परफेक्ट तरीके से बनके तैयार हो। तो चलिए Ice-cream को बनाना शुरू करते हैं। Welcome back to my channel. सबसे पहले गैस पे हमने रख दिया है एक पैन और इसमें हम डाल देंगे आधा लीटर दूध। यहाँ पर मैंने फुल फैट दूध यूज किया है, आप यहाँ पर गाय भैंस या पैकेट किसी का भी दूध ले सकते हैं। दूध डालने के बाद यहाँ पर अब क्या करेंगे, हम गैस को ऑन करेंगे और इसे बॉईल होने तक पकाएंगे। यहाँ पर मैंने क्या किया है ना, थोड़ा सा मतलब कि चार पाँच चम्मच के करीब मैंने दूध बचा लिया है, उसे हम रख दिए हैं साइड में, उसका हम बाद में यूज करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम बॉईल होने तक दूध को गर्म करेंगे। थोड़ी देर बाद देखेंगे कि दूध अच्छी तरह से बॉईल होने लगा है। जब दूध हम बॉईल करेंगे ना, तो यहाँ पर अभी तो हम गैस को हाई फ्लेम पे ही रखे हैं। तो यहाँ पर अब हम डाल देंगे चीनी। यहाँ पर मैंने जो है ना छः बड़े चम्मच चीनी यूज किए हैं। तो मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर मीठा कम हो तो थोड़ा और चीनी ऐड कर लीजिए, अगर ज़्यादा मीठा है तो थोड़ा दूध बढ़ा लीजिए। यहाँ पर अब हमने जो नॉर्मल दूध रखा था ना, उसमें हम डालेंगे सिर्फ एक चम्मच कॉर्नफ्लोर। तो एक ही चम्मच हमें डालना है क्योंकि हम chocolate फ्लेवर डाल बना रहे हैं, तो इसलिए हम कॉर्नफ्लोर का यूज़ जो है यहाँ पर बहुत कम करेंगे। अब यहाँ पर एक हाथ से हम जो दूध को चलाते रहेंगे और दूसरे हाथ से जो है कॉर्नफ्लोर जो है ना दूध में डालेंगे और इसको मिक्स करते रहेंगे। यहाँ पर हमें इसे लगातार मिक्स करना है, नहीं तो क्या होगा कि कॉर्नफ्लोर की गुठलियाँ बनके तैयार हो जाएंगी इसमें। यहाँ पर आप देख रहे होंगे दूध बहुत ही अच्छी तरह से बॉईल हो रहा है। तो इसी तरह से हम इसको पकाएंगे और लास्ट में क्या करेंगे ना, गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। अब यहाँ पर मैंने डाल दिया है दो चम्मच कोको पाउडर। अगर आप चाहे तो आप इसको शुरू में ही दूध में मिला लीजिए, या तो एक कटोरी में पहले कोको पाउडर को मिक्स कर लीजिए फिर दूध में ऐड करिए। लेकिन यहाँ पर जो है ना, जब इसको हम लगातार अच्छे से चलाकर मिक्स करेंगे ना तो बहुत ही अच्छे तरह से मिक्स हो जाएगा। अगर आपको लग रहा होगा कि अच्छे से नहीं मिक्स होगा तो आप इसको एक कटोरी में मिक्स कर लीजिए, फिर इसमें दूध में ऐड करिए। अब यहाँ पर हम गैस को अभी लो फ्लेम पे रखें और इसे खूब अच्छी तरह से चला चला के मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसको हम तीन से चार मिनट तक अच्छी तरह से हम पका लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर कोको पाउडर भी दूध में अच्छी तरह से मिक्स हो गया है, बहुत ही अच्छी तरह से। अब इसे हमें क्या करना है, यहाँ पर ये देखिए इसका थिकनेस कुछ इस तरह से हो गया है। तो अब इसे हमें क्या करना है ना, यहाँ पर अब गैस को बंद करना है और इसे हम रखेंगे रेस्ट पे। तो जब इस तरह से दूध पकने लगेगा ना, तब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे रख देंगे रेस्ट पे। जब दूध जो है एकदम नॉर्मल टेम्परेचर पे हो आ जाएगा, मतलब कि रूम टेम्परेचर पे, तो हम इसे क्या करेंगे ना, इसको एक बर्तन में निकाल के फ्रिज में रख देंगे ठंडा होने के लिए।
अब इसे हम रख देंगे फ्रिज में। अब हम चलते हैं दूसरी तैयारी करने के लिए। अब यहाँ पर हमने ले लिया है एक दूसरा बर्तन और इसमें हम डालेंगे विप्ड क्रीम। तो यहाँ पर मैंने पूरे एक बड़े कप से विप्ड क्रीम लिया है। आप इसकी क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसे हमें क्या करना है ना, हैंड मिक्सर की मदद से इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है और इसको क्रीमी टेक्सचर में लाना है। तो यहाँ पर इसको हम तीन से चार मिनट तक इसी तरह से हम लगातार चलाते हुए इसको मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे जैसे जैसे ना विप्ड क्रीम मिक्स होगा, अच्छी तरह से फ्लफी भी होगा और इसकी क्वांटिटी जो है डबल होने लगेगा। अगर आपके पास हैंड विस्कर होना है तो आप उससे भी इसको कर सकते हैं, लेकिन उससे थोड़ा टाइम लगता है। जहाँ इसमें पाँच मिनट लगेगा उससे जो है कम से कम पंद्रह से बीस मिनट लग जाता है। तो यहाँ पर मैंने इसको बहुत ही अच्छी तरह से लगातार चला चला के कुछ इस तरह से हमने कर लिया। ये एकदम क्रीमी क्रीमी एकदम फ्लफी बन गया है। तो अब यहाँ पर हमें क्या करना है ना, हमने जो मिश्रण बना के तैयार किया था ना कोको पाउडर का, उसे अब इसमें हम डाल देंगे। तो ये देखने में लग रहा है ना एकदम chocolate chocolate. तो बिना हम ज़्यादा पैसा खर्च किए भी हम घर पे Chocolate Ice-cream बनाकर तैयार कर सकते हैं। अगर हम chocolate का जो है Chocolate Ice-cream बनाते हैं ना तो उसमें काफ़ी खर्चा हो जाता है, काफ़ी पैसे लगते हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे ना, इसको भी हम दोनों चीज़ों को खूब अच्छी तरह से मिक्स करके एकदम इसको एकदम क्रीमी कर लेंगे यहाँ पर। तो इसे भी हम तीन से चार मिनट तक लगातार चलाते हुए कुछ इस तरह से मिक्स करेंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और एकदम क्रीमी बन के रेडी हो जाए। तो देखिए यहाँ पर सब चीज़ें बहुत ही अच्छी तरह से यहाँ पर मिक्स हो गया है। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, इसमें ऐड करना है वनीला एसेंस। तो मैंने यहाँ पर एक बड़े चम्मच से डाल दिया है वनीला एसेंस। वनीला एसेंस को भी हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हमारा जो है ना बैटर जो है बहुत ही अच्छी तरह से रेडी हो गया है। Icecream बनाना बहुत ही आसान रहता है, बस इसको सेट होने में जो टाइम लगे। तो यहाँ पर ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से हमारा जो है ना बैटर बन के Icecream का रेडी हो गया है। तो चलिए अब इसे हम सेट करने के लिए रखते हैं किसी बर्तन में। उससे पहले हम इसमें डाल देंगे चोको चिप्स। तो यहाँ पर मैंने थोड़े से चोको चिप्स और थोड़ी सी इतना ही हमारे पास टूटी फूटी बचा हुआ था तो मैंने उसको भी इसी में डाल दिया है। यहाँ पर मैंने chocolate कलर का चोको चिप्स डाला है। वाइट कलर का भी चोको चिप्स आता है, आप उसे भी यहाँ पर डाल सकते हैं, बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। अब यहाँ पर हमने ले लिया है एक बॉक्स। यहाँ पर मैंने chocolate का बॉक्स लिया है। उसमें हम क्या करेंगे ना, सारे जो है Icecream के बैटर को डाल देंगे इसमें और इसको हम रखेंगे इसमें सेट करने के लिए। ये देखिए यहाँ पर जितना बैटर आया इसमें डाल दिया है मैंने और बाकी को मैं एक कप में अलग से सेट करूँगी। अब इसको हल्का सा इस तरह से टैप कर देंगे ताकि सारे बैटर जो है ना अच्छे से सेट हो जाए। अब इसके ऊपर से भी हम थोड़ा डाल देंगे चोको चिप्स। देखने में भी बहुत अच्छा लगता है, खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। अब इसे हम क्या करेंगे ना, चोको चिप्स डालने के बाद इसे हम कवर करेंगे और इसे रख देंगे फुल नाइट के लिए फ्रीज़र में ताकि अच्छी तरह से हमारी Icecream सेट हो जाए। तो चलिए इसे हम फुल नाइट के लिए Icecream को रख देते हैं फ्रीज़र में। तो यहाँ पर फुल नाइट रखने के बाद मैंने दूसरे दिन Icecream के बॉक्स को निकाला है। तो यहाँ पर Icecream हमारी बहुत ही अच्छी तरह से सेट हो गई है। Icecream सर्व करने से पहले आप इसको पाँच से दस मिनट तक ऐसे ही छोड़ दीजिए, तब जाके Icecream अच्छे से जो है बॉक्स से निकलता है।
यहाँ पर अब हम इसे क्या करेंगे ना, एक प्लेट या कटोरी में हम निकालेंगे। तो यहाँ पर चलिए हम Ice-cream को सर्व कर लेते हैं। यहाँ पर सुपर डुपर जो है tasty हमारे Chocolate Ice-cream घर पे बनके तैयार हो गया है। एकदम स्मूथ स्मूथ एकदम क्रीमी टेक्सचर में जो है ना हमारे Ice-cream बनके रेडी हुआ है। तो है ना बहुत ही आसान सी recipe. तो अगर आपके बच्चे Chocolate Ice-cream खाने के लिए जिद कर रहे हों तो आप घर पे बहुत ही कम खर्चे में Chocolate Ice-cream बनाकर तैयार कर सकते हैं और आपके बच्चे फुल एंजॉय करके इसको एक से दो बार खा सकते हैं। यहाँ पर मतलब इस बॉक्स में कम से कम 10 से 12 लोगों के लिए Ice-cream बनके रेडी हुआ है। तो आधा लीटर दूध में दो चम्मच चोको पाउडर से हमने इतनी ढेर सारी Ice-cream जो है घर पे बनाकर रेडी कर लिया है। तो एक बार आप भी इस तरह से चोको Ice-cream जो है अपने घर पे बनाइए और अपना एक्सपीरियंस भी हमारे साथ शेयर करिए। अगर recipe आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को subscribe करिए, बेल आइकन की घंटी को प्रेस करना मत भूलिए और वीडियो को अपने फैमिली मेम्बर्स, फ्रेंड ग्रुप में सब में मतलब शेयर करिए। Recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना तो बनता ही है। अब यहाँ पर हमने कटोरी में जो है Ice-cream को निकाल लिया है और इसके ऊपर से हमने चोको चिप्स से इसे गार्निश कर दिया है। बहुत ही डिलीशियस सी recipe है, सुपर सॉफ्ट सुपर tasty जो हमारी Ice-cream की recipe Chocolate Ice-cream हमने घर पे बनाकर रेडी कर लिया है। Chocolate Ice-cream काफ़ी महंगा Market में मिलता है और बच्चों को Chocolate Ice-cream बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। तो एक बार आप इस recipe को ज़रूर बनाइए, आपको बच्चों बहुत पसंद आने वाला है। तो अगर आपको recipe ज़रा से भी पसंद आई हो ना तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए thank you.